आपका स्वागत है कलांजली में और अब रुख करते हैं साहिति की दुनिया का और बात करते हैं कहानी रिपोतार्ज की सवेधन शील और आंचलेक जीवन को कहानी और रिपोतार्ज के जरिये पेश करने वाले जोधपुर के कथाका डॉक्टर सत्य नाराइन की करीब 20 पुस्तके प्रकाशित हो चुकी है जीवन और लेखन में सादगी रखने वाले सत्य नाराइन का कथे और शिल्प प्रभावी होते हैं डॉक्टर सत्य नाराइन से बात की हमारे सहयोगी चान मुहमत ने प्रस्तत है डॉक्टर सत्य नाराइन से बात चीद नमस्कार मैं चान महुम्मद आज हमारे साथ में है जोदकुर के वरिष्ट साहित्यका डॉक्टर सते नारायन पिछले चार दश्कों से लेखन से जुड़े डॉक्टर सते नारायन की अब तक 20 के करीब किताबी प्रकाशित हो चुकी है देश की विभिन पत्र पत्रकाओं में इनके कहानिया रिपोर्टाज इनके कविताएं आज ही प्रकाशित होती रहती है आज हम डॉक्टर सते नारायन से बात करेंगे इनके लेखन के बारे में साथ ये साहिते और इनकी जिन्दगी से जुड़े कुछ खास पहलों के बारे में सते नारायन ये आपका बहुत-पहुत स्वागत है धरन्यवाद आपका मुझे यहां बुलाया शुरुआत करते हैं आपके लेखन से आपके लेखन के सफर की शुरुआत कब और किस तरह हुई मतलब मैं कोई उस तरह के पहरवारी के प्रश्पूमी से तथा निसाइए तेगे लेकिन जब गाहां से पहली बार आया तो मैं एक तरह से एका की महसूस करता था और फिर मैं कुछ दिन पुष्टकाले में जाने लगा और मुझे लगा कि यहां दोस्त बनाना बड़ा कठिन था उसके पीछे परिवेश मुख्य कारन था तो मैं कुछ पुष्टकें पढ़ते पढ़ते मुझे लगा कि अपने अन्भाओं को मुझे किसी को सेर नहीं कड़ सकता तो मैं काग़ज कि मैं कलम के भान नहीं करूं तो मैं इस तरह से डायरी लिखने लगा और डायरी के माध्यम से फिर मैं से सब्द चित्र भी कहलो कवी तायं भी कहलो कहानियों कि प्लोट्स भी कहलो या कुछ भी कहलो कि मैं उसमें टांक तारा और उस तरह से मेरी सुरुआती करीब 1975 के आसपास या कुछ दोड था ये कौन सा दोड़ था कौलेज का ट्ऑख ये मेरा कौलेज का दोड़ ता डाइरी में कौलेज में लिखने लग गया था लेकिन कहानी MN के बाद प्रकाशित हूई और भी मुचित्रों के महरूणी से मेरे मित्र वरिष्ट कई साहिपते कार थे जिसमें ρावन अंद्रा ठीये करशन किलपीت है मेरे समकारि नहीं है लेकिन थे लिखना श्रू कर लिखे था और उन्होंने उन्होंने नों देखा कि मेरे जोल्ये मैं dhogni मेरे कानी रखे है रुन्होंने का, यह थे कानी है तुम बेज़ो और मैं बेजीर वो कहानी मेरी छप गई इस तरह से मेरी कहानी लेखन की सुरुआती वो पहली कहानी कौन सी थी जो आपके जोले में थी कहानी मेरी पहली थी कंदों पर लाश कंदों पर लाश और वहाली कहाने पार्यजानियार तोर। अदिनी वहाली कहाने आपकी रास्तांपत्रे का में प्रकाश्ची लूगों बने लिए? तो निश्चित रूप से मुझे बहुत अच्छा लगना हि 제 अच्छा लगना झा लिकन मुझे त हुआ लगना लकिन मुझे ज्यादे अच्छा है भी लगा कि पाठो हमी तो प्रतिक्रि आई हाी उससे मुझे लगा कि मैं भी कुछ लिख सकता हूँ और फिर मुझे इस तरह से मेरी सुरुवात होती है क्या पॲप भेस से लगा लुभाट रमेगां Yakाऊ रखला होता है तो मेरे लाऑा लुभाख तरह से लेत्ध करते हैं किस वहां पारिशे मेरे जो तरह दिर्च तरह करते हैं इसका बड़े निछ दिस तरह के अथर भांप पांप पांच पैसे लेकर पांच घलास में पिलाते तो मुझे बड़ा आश्चर रवाई कि पानी के पैसे से पिलाए जाता है तो कुछ चीजें जैसे बुट्टे बाज कर दो सामानी चीज अर चीजे का मार्केट हो गया तो खेतों मेक्का के बुट्टे बुट्टे वो मैंने बिगते वे देखे तो मुझे आश्चर होता था कि गाओं में इस तरह का वारे हाँ परंपरा नहीं ती उन सब चीजों को मैं डायरी में लिख लेता था या फिर मेरी माँ को जाकी शेर कड़ता था वहां से आप कह सकते हो कि मैं सब्द किप्चती मेरी आस्ता बड़ी अपका पहला कहानी संग्रे जो है फटी जेब से एक अपने इसमें किस तरह की काहनियां शामले की अचल मैं फटी जेब से एक दिन जब दोर आया तब मैं मैं कड़ चुका था अलांगी सोथ कारी कर रहा था लेकर नोक्रियों के लिए भी अपलाई कड़ते थे हम बोड़ और मैं नहीं हमारे मित्र मॉनली थी ती ती दी जारी को लेके जो बेरे अन्भव थे आज मित्रों को अन्बव थे है ऊर युकों का न्बव थे म् UPार एं विक्ट किया और मेरी फटी जैब सिःच पसे भी लगता है और जो यु आजमा युआों की युवा लेकों की बोड़ युवा बेरosлуч का का नियुआ बर्युका उसको लेके वो कहानी है और किस तरह की कहानिया आपने इस कहानी संग्रे में शामिल की इसमें ज्यादा तर तो इसी तरह की कहानिया है जैसे एक कहानी है मेरी वो भी बेरोजगारों पर है और तमाम कहानिया ज्यादा तर फटी जेफ के दिन सीट सक भी इसलिए रखाया कि तक बेरोजगारों को लेकर है किस तरह से वो बेरोजगार भी जो है जो गाहों से आएं और सहर में अपने आतपाओं जमा रहे हैं नोकरी के लिए जमा रहे हैं या जन के लिए कोशिज कर रह क्योंकि गाहों में अब आने वाले तो वो खुद को अपने कुछ मेरे मित्रे से वी थे कि रहात को नोकरियां करते थे एर दिन में पढ़ते थे जियादतर कहानिया गैरोजगारों को लेकर भी है इसमें जैसे कंदों पर लास कहानी है तो गाहों में किस तरह से गरीबी है आपके कहनी रास्तान पत्रिका में पुरुसकित भी हुई. किस बाइन के खुबी उस कहनी में थी आपके नजरीटेश दीगें? वो असल मेरे लिए एक तरह का सिल्फ और या कहलों कि कत्थे के तोर पे Alak तरह की कहानी थी. कारण की जो पहली काहने की कोक में अकाल से जूजते हुए गाउं की कहानी थी तो अमुठ आज पत्री का मुझे पूसकरत भी किया मुझे इस कहानी को लेकर वो कि किस तरह से गाउं में अब जमीन लोग बेच कर सहरों के और पलाइन कर रहे हैं उसमें भी जो युवक होता है वो दो भाई जमीन बेचना चाहते हैं और बो कहता है कि जमीन नहीं बेचते हैं कत्थे और शिल्प के नजरिये से देखे तो आपके काहनी अलग अटके होती हैं या खूब होती है आपके कत्थे और उस शिल्प में किस तरह आप उसको अलग अटके बनाते हैं कत्थे तो जैसा कि अरलेखक अपने अनुपाव के अनुपाइट अनुफार होता है, मेरा भी कथे मुझे यह लगता है कि जो बदल रहा है गाहँ, या सेर, या युवक, या हम जिस परवेश में रहने हैं, उसको किस तरह से है, और कथे यह बदल बदा अ होत्य, मैं उस जिस पात्र को गड़ता हूं या जिस पात्र को अभिवक्त कड़ता हूं उसकी बासा और परवेश पूरी तरह अभिवक्त हो मैं कोशिश करता हूँ कि उसकी बासा को मेरे पातनों के मात जंस बेकाते हैं ताकि जादा पाथ होता है को सरी डंग से प्रेश्ट हो सके घाजिस्तानी के सब भी से उस जिस इस रूप से मेरे कहानियों में जादा होते है। रिपोर्टाज आप कहलो कहानियों के ग्रामिट जीवन और बेरोजगारी के अलावा बात करें दो और किस तरह के कथाने आपने कहानियों में शामिल कि हैं? कहानियों के तीन कता संग्रा आए और रिपोर्टाज आदा दर्जन के करें प्रकाशिक हो चुकिए आपने साहिती कि इस विदा को क्यों चुना क्या ये मजबूत विदा लगी आपके नजरिये से असल में क्या है कि मैं सुरू से ही मेरे लिए एक आगा जाता है कि यावर पर पर रतिका वेक्ति रहा हूं जै मैंने नोकरियां में खूब कियें कई तरह की बिन अनबव मेरे रहें तो उस दोरान मैं मतलब कई तरह के जीवन में अनबव जो आयर जो पात्र मिले जै तो मुझे लगा कि कहानी की एक इस तरह का अनुसासन है जिवन के अनबव कहलो या पर प्रफिर्ट अज विजा को अपना है जिवन आसर मने इस को आप रिपोर्ट अज का वी इस रूप में जैसा मैं आपने चिवाल पूछा था जिवन का तो तो मैंने रिपोर्ट अज गा जो प्रसलित सिल्प ता उसको तोड़ा भी है मेरे लो चक्पीतर राजैर्म किस तरह की किरदारों को अपने रिपोर्ट ताज में पेश किया असल मैं इतने अन्भू हैं जैसे मैं दोलपूर में रा जिए दोलपूर में इस तरह के डांग खित रहे हैं वहां डहर रखेतों का इलाका है वहां में कूब बटका उनको लेके वी है और पुठबाद रहने आप लोगों से मिला उनके अनभू है बस कंड़क्टर के अनभू है मेरा एक लंबी कहानी जैसे आपने का रिपोर्ट आज जिए एक ड्राइवर पर रहे मेरा ट्रुक ड्राइवर के साथ मैं गया किस तरह किया तो आप यह कह सकते हैं कि जीवन के करीब करीब कौन से ऐसे एक शेत्र नहीं है जो मैंने देखे नहीं हो यह तो नहीं कह सकता है कि मैंने सारी देख लिए हैं लेकिन मैंने जितने देखे हैं उनको मैंने इस विदा के माध्यम चार्विक्त करने कोशिच किया है और थादेश एक पत्रिका है हिंदी की बड़ी पत्रिका साहि तो दो जार एक में मैंने सुलू किया तेर करीब आट-दस साल लगा तार मैंने यावर की डायरी सीट से कोलम लिखा था और पत्रीका में मैंने लिखा था सपर नाव पृटपात का करीब रास्ताम पत्रीका में तो ये फिर वो एक चल पड़ा मतलों साहिद में गे उपक्षित पीडी तो समयदने जहां आपको जिस किर्दार में जिस फुप में नजर आई आपने उसको अपना है जादत तर वो ऐसे चेरे हैं जो चेरे हमारे अगल बगल लेते हैं लेकिन उन चेरों पर हमारी नजर नहीं जाती जैसे मैं मान परकार सिनेमा का आपको बता टोफी तो क्या उंदना मीठी घोलियां बेचा कड़ता था जब वो पेड की बरसनों तक वेड़ता रहा बुजूर का आदमी था जब पेड कटा वो काट दिया गया तो वो उस दिन मैंने देखा कि दूसरे दिन वो उस पे लोटे से पाने डाल रहा था और रो रहा था मैं जिसे समसान पर रहने वाले कुछ चैरे थे समसान पर मेरी कान भी ऐसी तरह थे तो इस तरह के बदलब जैसे बस कंड़क्टर पर प्या है तो इस तरह के बदलब नानाविद कहलो आप जो चेहरे कहलो चरित्र कहलो या भी आपने कहा कि जो मन को छुने वाली समवेदना है जो मुझे छुई मुझे लगाया कि पार्ट को मैं बताओ किस तरह से पार्ट को देगी संप्रेशित है कितना आसान है किसी भी समवेदना को देखना, उसको मैसुस करना और फिर प्रभावी तरीके से उसको रिपोर्टारज के रूप में पेश करना असान था उतना दोनों थी जहें हासान है कि ज़िए हम आप सीधे जैसे किसी चित्र के माद जमचे खेंच के अब रख देते हैं जैसे कोई में जैसे काफका की बात यादा थी निर्मलवर्मा ने उनके लिए लिखा था वो यह आपको बता हूँ उन्होंने लिखाता है कि काफका क्या गड़ते थे कि जिस तरह से कीड़ा है कीड़े जाते-जाते किसी ठोकर लगिर उल्टा हो गया और वो सीधे होने के लिए तड़ फड़ा रहा है ये मुक्तिबोद के लिए भी कहा जाता है तो वो सीधे होने के लिए तड़ फड़ा रहा है और जो उसकी बेचेनी है तो काफ का क्या करते हैं कि अपने आपको उस कीड़े में बदल लेते थे और उस पीड़ा को खुद महसूस करके फिर अभिव्यक्त करते थे तो मुझे भी लगता है कि कई बार मैं उन पात्रों को कई पतलब यह नहीं कि देखते ही लिख दिया मैं डायरी में लिख लेता हूँ और वो सकता है कोई कर चरितर दो साल बाद लिखा जाए तीन साल बाद लिखा जाए और वो मेरे भी दर इतना रम जाए और मुझे लगता है कि इसके लिखे बना रह नहीं सकूंगा और तब ही हम पाठक तक उस समधना को पूंचा सकते हैं क्यांकि उस समधना से जब तक आत्म साथ नहीं करेंगे तब तक मुझे लगता है कि पाठक भी समधन इतनी होगा वरना तो उपट से मुझे जाती है बहुत सी कहानिया होती है आपने आलोचना पर भी तीन पुस्तके लिखिये एक नागारजुन पर लिखिये और दो किताबे आपकी तो किस तरह के विशे किस अंदाज में आपने इसमें लिए उसल में आलोचना तुम्हें इसलिए कि अपने आपको उस तरह से आलोचक तो नहीं मान था लेकिन नागारदुन पर जो किताब है मेरी मुझे लगा जिनागारदुन की जब मैंने उन दिनों कुपन्यास पढ़े में उससे बहुत प्रवावित हुआ और उनकी कविताएं भी थी के सीधी संप्रेशी तो होती जनता को संबधी तो होती थी अलाएं कि उनमें सिल्प की बुनावट नहीं होती थी लेकिन वो एकदम सहर सरल्दाज पाठकों ते पहुंचती थी मुझे लगता है कि इन पर काम होना चाहिए था और साइद मैं इसलिए कर रहा हूं कि मेरी नजर में तो नहीं लिग मेरा पहला काम था बाबा पर अब तो था सेंगडों पीस्डियों हो और बागी जो लिखे मैंने कुछ चीज़ें जैसे मुझे मल्यज की डायरी पढ़ी तो मुझे बहुत प्रवावित की थी और मुझे लगता है कि मल्यज की डायरी पढ़ के लोगों तक और पढ़ें तो मैं पिर उन पे लिखी मादेवी पे कुछ चीज़ें पढ़ी तो मैंने उन पे लिखी इस तरह से बोनेसर मुझे बहुत प्रिये लेकर के मेरे मुझे लगा है कि उनका जो प्रवाब मेरे भी पड़ा तो उस तरह से कुछ आलोच ना है मैं में लिए कवीताओं की दो किताबें आपकी प्रकाशित हो चुकी है तो कवीताओं में ज्यादे तर आपने प्रेम कवीताओं को चुना प्रेम को बेस बनाया कवीता का तो क्या एक तरफ कहानियों में आप समेदन शील विस्वें को उठाते हैं दूसरी तरफ रिपोर्ट आज है उसमें पीडी तरू पिक्षित वर्ग को लेते हैं मुर्म मेरे निखन जिसा सब्सक्राइब inne मेरे जाधर पकान कायनिया मुल्म मेरे जाधर तर रिपोर्टाज कहानिया वेश गाता राग् Natalie मेरे मेरे बस भी द्राइज करूँ भी भी जाता था पीः वूड़े ईटर निखता पास्टाइब क्वेता था, तो कविताम है मेरी काहा है कि अना या डाइरी लखता हूं, अभी भिलिखता हूं ़ी दूकर कितां है अननबाऊं को अभ्वक करता था, मैरे मित्र को मैं 해 पढ़ाया, रभा능न दुरिवेदी कहा था, भूरत अच्छे कहाने लेकि आम-लेखकः, आम लेकक से मतलब जो किसी खास विदा में नहीं लिखते हैं उनके लिए वो कौन सी विदा है जो कालगर्द साबित हो सकती है और उनके लिए एक प्रभावी विदा साबित हो सकती है ने वो कताई लिखते हैं ने कहानिया लिखते हैं ने कवीताई लिखते हैं ने करता हूं कि तुम लोग डायरी अपने पास रखो रेम चंद भी ये कहते थे कहीं भी जाएं तो आपने साथ डायरी लिखें यदि किसी पाठक मतलब कई बार तो ऐसा भी मैंने ऐसे लोग भी देखें मेरे पास भी द्यारती आते हैं जो लेखन जैसे जैसा है आपने कहा है कि इन कुछ चीज है लाके मुझे बताई है मैं गए दोड़ी अद्बुत चीज है ऐसा लगाता है लिखो तो यदि वो रोज या कभी-कभी अपने को अब्यक्त डायरी के माद्यम से कड़ते हैं उन विदाओं को भूल जाना चाहिए उनको जो लिख रहे हैं अगर वो पूर इन इंटेंसिटी से कितनी समयधन सी इता से उसको लिखता है महत पून बात है विधा क्या है वो फिलिखने के बाद अब्देर होगा कि वो कौन सी विधा होसा अपने आप पाठकता कर लेगा या विधा खुद उनके आती है जैसे रिपोर्टाज भी सबसे पहले हैं वहन लिखय थे जो दूसरे विशुद में गए थे और वहां सी सपाई कया बदले अवसर थे आपते आपनीमें तो जो देखते थे उननको जब लिखने लगी ऊज़तों तो इस तरह तो पाठक का जो लिखने वाला है उसको अपनी जो तिवर सम्वेदन सीर्था कहलो उससे लिख रहा है तो वो अपना विदा बंदन देखा आपका जो लेखन है चाहिए कहानी हो या कविताइं हो तो उसमें एक इस्तरी की पच्चाप सुनाई देती है क्या राज है क्या वज़ए है कि कहीं ने कहीं आपकी कविताओं और कहनियों में इस तरी किसी ने किसी रूप में नजर आती है अब अभर दिखने के पीछ पचाप मेरा कारण हो। अगर यह पचाप नहीं हो तो साइध में साहित में नहीं आता है। मैं और कहीं जा रहा है। जीवा नहीं है। उन शंदर्बों में यह पचाप मुझे ऐसे अमने सुनाई दी। दो मैं बटक रहा था और मुझे लगा कि यह पचाब बनी रहे इसलिए फिर में लेकन में आया फिर में लिखने लग गए और उस इस तरीकों भी आपने अपने उस लेकन में कहीं ने कहीं किसी ने किसी रूप में शामिल लगा खास्तुर पर कवीताओं में हाँ मतलु कहीं भी जलग दिखती है अच्छा लगा आपने एक नया सब्द गर दिया पचाब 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 हमें बचाती हुए हम किसी गलत रास्ते पर नजाएं यह जरूर नहीं है कि वो हमें प्रतेक्स सुनाई दें कई बार होता है माता पिता हमारे साथ नहीं होते हैं हमें अप्रतेक्स रूप से उनकी गूंजे सुनाई देती हैं तो पचाब मेरे लिए वो गूंज ऐसी मान सकते हैं यह वक्त का तकाज़ा है कि हमें अपने बाचित यहीं रोकनी होगी बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने वक्त निकाला हमारी स्टूड़े और साहि अगली बार फिर मिलते हैं कलांजली में नई कला और साहितिक गती विद्यों के साथ नमस्कार